अगर आपके IPhone me Snapchat की एप्लीकेशन नहीं चल रही है, स्नैपचैट में कोई प्रॉब्लम आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करें, आइए जानते हैं। सबसे पहले बेसिक चीज़ कर लें, अपने ऐप स्टोर में जाएं एंड स्नैपचैट सर्च करें और देखें कोई अपडेट तो नहीं आया है। यहाँ पर देखिए मुझे एक अपडेट आया है, मैं अपडेट पे क्लिक करता हूँ और अपने स्नैपचैट को यहाँ पर हम अपडेट कर लेते हैं। ठीक है, अपडेट करने के बाद देखिए आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होती है या फिर नहीं। नहीं होती है तो यहाँ पर ये दूसरा तरीका ट्राई करें। आईफोन की सेटिंग्स में जाएं, जनरल के ऑप्शन पे क्लिक करें, आईफोन स्टोरेज पे क्लिक करें, स्नैपचैट की एप्लीकेशन को ढूंढ लें, ये रही, क्लिक करें। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑफलोड ऐप, तो इस पर आपको क्लिक करना है। टेंशन मत लीजिए, कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा आपका। यहाँ पर ऑफलोड ऐप पे क्लिक करें एंड अब यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा री इंस्टॉल ऐप, तो इस पर क्लिक करें। तो एक से दो मिनट तक इसमें टाइम लग सकता है, तो आपको थोड़ा वेट करना है। देखिए जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है तो आप अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करें, volume up button, volume down button और पावर बटन को देर तक दबाए रखें जब तक आपको यहाँ पर एप्पल लोगो नहीं दिख जाता है। तो यहाँ पर हमने पावर बटन को दबाए रखा है, एप्पल लोगो जैसे हमें दिखाई देगा हम इस बटन को छोड़ देंगे। तो यहाँ पर हमने बटन छोड़ दिया है। अब जैसे ही आपका आईफोन ऑन होगा आप अपने स्नैपचैट के एप्लीकेशन को बहुत अच्छे तरीके से यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप अपने स्नैपचैट की ऐप को यूज़ कर सकते हैं।